तो देखो आज हमें पढ़ना है जीनर डायोड पढ़ना है आज हमें ओके आज हम लोग पढ़ेंगे जीनर डायोड कल हमने पढ़ा था PN जंक्शन डायोड जो हमने पढ़ा था तो बेसिकली PN जंक्शन ही है और उसके हमने characteristic curve भी बनाए हुए यानि कि हमने उसका जो forward characteristic curve है और जो reverse characteristic curve है वो दोनों बनाए हुए उसके जो characteristic curves बनते हैं तो वो कुछ इस तरह से बनते हैं एक में रूपना है क्या होगे तो characteristic curves जो उसमें बनते हैं मैं reverse का बना रहा हूँ बस reverse में जो characteristic curve बनता है है वो कुछ ऐसा बनता था ऐसा और उसके बाद फिर यह से इस तरह से इंक्रीज होता था यह हमारे पास reverse characteristic करवाया था यहाँ पर जो current आई थी इसको नाम दिया था मैंने IR या IS मतलब saturation current और यहाँ था negative applied voltage हम apply कर रहे इसको हम reverse voltage नाम दे रहे थे और से voltage को हमने नाम दिया था breakdown voltage में इस voltage को अमने नाम दिया था breakdown लोटेज यहां तक का ध्यान अभी तक सब को यहां किश तक सभी को clear है अभी तक यह हम बात कर चुक है तो यह जो breakdown voltage जो हमने already बात की कि जिसके उपर आके circuit का breakdown हो जाता है circuit का breakdown होने का मतलब है जो P-N junction diode है वो जल जाता है जो P-N junction diode है वो जल जाता है तो इसका satisfactory explanation सबसे पहले जिन scientist ने दिया था उनका नाम था C-Gener का नाम पढ़ गया क्या breakdown voltage की जिनर voltage और जो breakdown current थी या saturation current थी उसका नाम पढ़ गया general current तो breakdown voltage और general voltage अलग-अलग नहीं है same कहानी है breakdown voltage वो voltage जिसके उपर circuit breakdown हो जाता है यानि कि जो circuit है वो जल जाता है उसको breakdown voltage कहता है क्योंकि इसका explanation सबसे पहले C jiner ने किया तो इसलिए जो breakdown voltage है इसको कहा गया jiner voltage और जो saturation current ही उसको नाम दे दिया गया jiner current ठीक है तो the satisfactory explanation satisfactory explanation explanation of breakdown voltage of breakdown voltage first given by first given by C jiner C jiner hence hence breakdown voltage hence breakdown voltage is known as jiner voltage jiner voltage and current current is known as jiner current and current is known as known as jiner current और जो current है उसको कहा नाम दिया गया jiner current नाम दिया गया ठीक है भाई अब जो breakdown voltage है या जो jiner voltage है वो depend करती है amount of doping यानि कितनी कि जा रही है मैं आपको एक बार वापस से concept बता हूँ हमने इस तरह से एक pn junction diode बनाया था हमने बनाया था इस तरह से pn junction तो यहाँ बीच में जो layer बनी थी इस layer को हमने नाम दिया था depletion layer इस layer को हमने नाम दिया था depletion layer depletion मतलब जिसके अंदर carriers नहीं है charge carriers नहीं है तो उसका मतलब उता है deplete तो यह layer बनी थी अगर मैं doping ज़्यादा कर दूँगा if doping is more doping is more doping अगर ज़्यादा होगी तो यह जो depletion layer है इसकी width कम हो जाएगी इसकी width कम होने का मतलब है यह लगातार कम होती जाएगी अगर doping ज़्यादा होगी तो इसकी width क्या होगी कम होगी तो width of depletion layer width of depletion layer decreases इसकी जो width है वो कम होगी और अगर doping कम होगी if doping is less अगर doping कम होगी तो width जो है वो ज़ादा होगी width of depletion layer increases width of depletion layer increases और जो breakdown voltage है वो सारा का सारा चक्कर क्या है कि यह जो depletion layer है यह खतम हो जाए जैसे ही depletion layer खतम होगी तो जो पूरा का पूरा PN junction diode है वो पूरा का पूरा खराब हो जाएगा तो कुन्विला के इसको उडाना है हम है इस चीज को अगर ये width कम है तो कम breakdown voltage पर ही क्या हो जाएगा circuit break हो जाएगा और अगर ये width जादा है तो बहुत जादा जो voltage है उसके उपर circuit क्या होगा breakdown होगा तो दोनों ही case में लफडा है पर depend कर रही है तो जीनर वोल्टेज और breakdown voltage जीनर वोल्टेज और breakdown voltage ब्रेकडाउन वोल्टेज depends on depends on amount of doping amount of doping यह doping के उपर depend कर रहा है amount of doping doping यदी जादा है तो width कम हो जाएगी width कम हो जाएगी तो कम voltage पर ही जीनर जो जीनर जो क्या बोलता है अपना PN diode है वो ब्रेक और जाएगा तो if if doping is if doping is less then then circuit will break down junction will break down then junction will break down will break down at low reverse voltage यदी जादा हो गई if doping is high doping high होगा तो क्या होगा width कम हो जाएगी ने doping is less तो यह जादा voltage पर होगा मैंने उल्टा लिख दिया then junction will break down at high reverse voltage at high reverse voltage उल्टा लिख दिया बने at high reverse voltage और यदी doping high है तो जो width है वो कम हो जाएगी तो junction है वो low reverse voltage पर हो जाएगा then then junction will break at low reverse voltage यानि कि दोनों ही cases में पंगा है कि जादा कर दिया तो भी दिक्कत है और कम कर दिक्कत है इसलिए जो doping है वो moderate amount की की जाती है moderate मतलब ना जादा बहुत जादा और ना बहुत जादा कम तो जीनर डायोट जो है वो बनाया जाता है कैसे बनाया जाता है जीनर डायोट बनाने के लिए moderate doping की जाती है PN junction में ही moderate doping करती जाती है मतलब एक्स्ट्रा कुछ अलग से कोई material लेके जीनर डायोट नहीं बना रहे है जीनर डायोट बनाने के लिए हम crystal डायोट में ही और थोड़ी सी और doping को बढ़ा देते है doping को थोड़ा सा और बढ़ा देते है तो वो किसकी तरह काम करने लग जाता है जीनर डायोट जीनर डायोट का basic function क्या है कि जीनर डायोट is mainly used to prevent mainly used to prevent to burn out the PN junction जो PN junction जल रहा था अभी तक उसको जलने से बचाने के लिए जीनर डायोट का use किया जाता है तो जीनर डायोट basically बन कैसा रहा है जीनर डायोट को बनाने के लिए जो हमारा normal crystal डायोट है उसमें ही थोड़ी सी डापिंग और बना दी थोड़ी सी डापिंग को technically नाम हम दे रहे moderate doping है ना तो जीनर डायोट अजीनर डायोट अजीनर डायोट is form by moderate amount of doping moderate amount of doping moderate amount of doping in normal crystal diode,nor memorable crystal diode या p-n junction diode भी पने consume नॉर्मल, क्रिस्टल और पी एन जंक्षन डायोड यह जो पी एन जंक्षन डायोड है इसमें थोड़ी सी डोपिंग और बढ़ा दी तो यह क्या बन गया जीनर डायोड जो है वो बेसिकली यूज किया जा रहा है तो प्रिवेंट दा पी एन जंक्षन फ्रॉम बर्न आउट पी एन जंक्षन को जलने से बचाने के लिए जीनर डायोड का यूज किया जाता है तो इट इस यूजड तो प्रिवेंट दा सर्किट प्रॉम बर्न आउट सर्किट को जलने से बचाने के लिए इसका यूज किया जाता है जीनर डायोड जो है उसका सिंबल क्या होता है सिं में क्या बना दिया जाता है इस तरह से Z बना दिया ऐसे बना दिया तो ये है जीनर डायोड ये Z का मतलब है जीनर तो ये जीनर डायोड का सिंबल है जीनर डायोड का सिंबल है ठीक फिर नेक्स चीज का आएगी जीनर डायोड हमेशा reverse में connected होता है जीनर डायोड हमेशा reverse में connected होता है it is always connected in reverse it is इस चीज का मतलब क्या भी diagram बना के बताऊंगा मैं it is it is always connected it is always connected in reverse reverse का मतलब है कि ये हमेशा किस में रहेगा reverse बाइसिंग में रहेगा i.e. it is always in reverse बाइसिंग it is always in reverse बाइसिंग ये हमेशा reverse बाइसिंग में रहेगा फिर next point क्या आता है जो जीनर डायोड है जब forward बाइसिंग में होगा जब circuit forward बाइसिंग में होगा तो जीनर डायोड नॉर्मल डायोड की तरह काम करेगा पर जैसे ही सरकिट रिवर्स बाइसिंग में आएगा तो जीनर डायोड ओन स्टेट में आ जाएगा ठीक है तो इन फॉरवर्ड बाइसिंग इन फॉरवर्ड बाइसिंग जीनर डायोड जीनर डायोड इस वर्क लाइक और एन ओर्डिनरी डायोड ये एक ओर्डिनरी डायोड की तरह काम करेगा पर जैसे ही सरकिट बाइसिंग में जीनर डायोड स्टार्ट स्टू वर्क स्टार्ट स्टू वर्क जीनर डायोड रिवर्स वाइसिंग में काम करता है तो इससे आप यहां कह सकते हों कि जीनर डायोड जो है उसका में फंक्शन कहा है रिवर्स वाइसिंग में इसका में फंक्शन कहा है रिवर्स वाइसिंग म यहां तक clear है फिर एक और important point है Jynar diode में कितने PN junction होते हैं तो Jynar diode में एक PN junction होता है तो there is only one PN junction there is only one PN junction PN junction in Jynar diode तो Jynar diode में केवल एक PN junction होता है clear है यहां तक बही बताओ जलने सक्थ चले साब अब बात करते हैं आगे कि तो सबसे पहले में बात करूँगा equivalent circuit of Jynar diode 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 का मतलब क्या है आपको दो state पहचान दी सबसे पहले जब आप कोई circuit को solve करेंगे तो circuit को solve करने के लिए आपको यह identify करना होगा कि Jynar diode on state में है या off state में है इसके लिए सबसे पहले कुछ चीज़े आपको चेक करनी पड़ेंगी क्या चीज़े चेक करनी है उनकी हम बात कर रहे हैं तो एक state होगी on state कि Jynar on state में है एक state होगी off state कि यह काम कर रहा है या नहीं कर रहा है तो अगर ordinary diode होगा ordinary यानि कि forward vicing अगर होगी तो उस case में Jynar diode ordinary diode की तरह काम करेगा यानि कि काम इसका नहीं चल रहा होगा यह बंद पड़ा होगा और जब reverse vicing में होगा और कुछ particular voltage होगी तो वहाँ पर Jyn state के लिए एक diagram बना रहा हूँ तो जो diagram में बना रहा हूँ वो कुछ ऐसा है circuit diagram मना रहा हूँ में यह है plus यह है minus यहाँ पर जो voltage apply है यह है B और यहाँ जो current flow हो भाए वो हो भाए IZ देखो connection देखना ध्यान से जो मैंने connection किया है यह P है और यह N है और यह battery का minus terminal है और यह battery का plus terminal है तो इसको जब हम connect करके दिखाते हैं connect करके दिखाते हैं तो यह कैसे connected है reverse vicing में यानि कि यहाँ minus से क्या connected है P और यहाँ plus से क्या connected है N तो जब हम इसको circuit में connect करके दिखाते हैं तो यह हमेशा reverse vicing में connect करना पड़ता है हमें पैली चीज़ दूसरी चीज़ यह है कि यह जो voltage है जिसको मैंने V लिखा है इस voltage को हम बोलते है applied voltage या input voltage तो V जो है वो कौन सा है applied voltage applied voltage और input voltage input voltage और एक और voltage होगा यहाँ पर जो जीनर का voltage होगा तो जीनर का voltage होगा उसको हम लिखेंगे VZ से इसको हमने लिखा VZ VZ का मतलब है VZ का मतलब है जीनर voltage अब जब circuit diagram solve करोगे solve करते time इस diode को हटाना पड़ेगा diode हटेगा तो इसके जगे एक battery आएगी battery आएगी तो वो कुछ इस तरह ही बनेगी अचा पहली condition on state का मतलब क्या होगा पहले मैं बता दू on state का मतलब होगा कि यदि यह जो applied voltage है या input voltage है यह अगर ज़्यादा हो गया या बराबर हो गया vz के यह ज़्यादा हो गया या बराबर हो गया vz से तो यह on state में हो जाएगा मैंने का जिनर diode का main function क्या है circuit को जलने से बचाना और vz का मतलब कौन सा voltage है breakdown voltage vz का मतलब कौन सा voltage है breakdown voltage तो यह वो voltage है जहाँ पर circuit breakdown की condition में पहुँच गया या हमने जो reverse voltage apply कर दिया वो VZ के बराबर पहुँच गया उससे जादा पहुँच गया तो अब हमें एक ऐसा device चाहिए जो इस circuit को जलने से बचा ले तो वो device कौन है? वो device है जीनर diode तो जैसे ही voltage इसके पास पहुचेगा इस breakdown voltage के या इससे उपर जाएगा तो जीनर diode हरकत में आ जाएगा यानि कि वो काम करना start कर देगा तो वो अपने आप में कुछ ऐसे changes लाएगा कि circuit से flow होने वाली current की जो value है वो कम हो जाए current की value कम हो जाए या उसका voltage कम कर दे जिससे circuit जलने से बच जाए तो ये on state में कब आएगा? ये on state में आएगा जब V greater than equals to less than Vz है V का मतलब है applied voltage और ये किसमें बात कर रहे हैं? reverse उसमें बात कर रहे हैं तो इसका जो equivalent circuit बनेगा वो equivalent circuit कैसे बनेगा? वो ऐसा बनेगा plus minus और यहाँ पर मैंने बैटरी लगाई ऐसे तो ये plus हो गया और ये minus हो गया देखो यहाँ पर एक confusion ये create हो सकता है यहाँ पर एक confusion ये create हो सकता है ये iz, iz, iz का मतलब है general current यहाँ पर confusion ये create हो सकता है कि मैंने यहाँ पर तो इसको connect किया है reverse pricing में और जब मैं इसको battery बना रहा हूँ तो इसको लिख रहा हूँ plus और इसको मैं लिख रहा हूँ minus plus minus मैंने यहाँ इसलिए लिखा है कि यह अब कौन सी condition में काम कर रहा है we applied more than less than equals to vz तो जैसे ही यह होगा तो यह on state माएगा और on state का मतलब है यह अपने मैं से current को flow होने दे तो इसलिए आपर battery इस तरह से लगाई गई है तो v और यह current है iz, iz का मतलब होगा जीनर current iz का मतलब होगा जीनर current एक दूसरी condition बनेगी जिसको हम कहेंगे off state off state off state का मतलब है जो यह voltage है applied voltage यह कम हो किस से vz से तो जब जीनर voltage से voltage कम है तो इसको कुछ काम करने की जर्वत नहीं है मतलब circuit safe है इस condition में मतलब circuit जलने की condition में पहुँच रहा है है उसके आसपास पहुँच रहा है और जब यह off state में इसका मतलब circuit safe है तो इसमें इसको काम करने की जरुवत नहीं है काम करने की जरुवत नहीं है तो यह circuit से हट जाएगा हट जाने का मतलब है जो इसका equivalent circuit बनेगा यहां से open circuit हो जाएगा यानि कि इसमें से current का flow नहीं होगा यह plus है यह minus है तो यहाँ पर जो voltage हो गई वो VA है और यहाँ पर जो current की value है वो कितनी हो जाएगी 0 जीनर current की जो value है वो कितनी हो जाएगी 0 जीनर current की value है वो कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी clear है आदक तो यह दो state बनती है इसकी एक बनती है on state और एक बनती है off state clear है भई तो सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है जबी भी आप जीनर डायोड के question solve करोगे तो उसमें आपको ये चेक करना है जो applied voltage है वो जीनर डायोड से ज़्यादा या कम है अगर applied voltage जीनर डायोड से कम है तो वो off state में रहेगा यानि कि वो जाएगा circuit में से और यदि applied voltage जीनर डायोड के बराबर है या उससे ज़्यादा है तो उस case में जीनर डायोड कम करेगा अब हम बात करेंगे कि जीनर सर्किट हमें किस तरह से solve करना है question के अंदर हमें जीनर डायोड सर्किट जो दिये जाते हैं उनको किस तरह से हमें solve करना है solving जीनर डायोड शर्किट solving जीनर डायोड शर्किट जीनर डायोड शर्किट हमें कैस सॉल करना है तो इसमें तीन अलग अलग कंडिशन बनाएंगे पहली कंडिशन हम लगाएंगे जब input voltage और जो input resistance है input load resistance दोनों fix हो इसमें पहली कंडिशन में बना रहा हूँ when when EI and RL are fixed EI and RL are fixed इस चीज का मतलब क्या है EI का मतलब है input voltage input voltage और RL जो है उसका मतलब है load resistance RL का मतलब है load resistance यह दोनों जब fix हैं तो उस ताइम हम circuit कैसे solve करेंगे यह हमें देखना है तो हमें circuit जो दिया गया है वो कुछ इस तरह का circuit है यहाँ पर लगा दिया जीनर डायोड यह जीनर डायोड लगा दिया यहाँ से current का flow होगा है यह input voltage है यहाँ से input voltage है यह लगा हुआ है resistance यहाँ पर है plus और यहाँ पर है minus यहाँ से current का flow रहा है यहाँ current गया यहाँ current गया यहाँ लिखा हुआ है RL और RL के across जो voltage है उसको लिखा मैंने E0 सबसे पहले चीजों का मतलब समझ लेते हैं मतलब क्या है पहले EI का मतलब है input voltage यह मैंने आपको बताई दिया RL का मतलब है load resistance यह जो R है यहाँ पर यह current है यह I यह total current है यहाँ current आएगी IZ और यहाँ current आएगी IL तो IL जो है वो कौन सी current होगी load current load current IZ का मतलब होगा jiner current IZ का मतलब होगा jiner current और जो यह E0 लिखा है E0 इसको आम बोलेंगे jiner output voltage इसको हम क्या बोलेंगे output voltage इसको हम क्या बोलेंगे output voltage ठीक है और एक और यूज करेंगे हम VZ VZ हम किसको बोलेंगे jiner voltage को बोलेंगे jiner voltage और jiner voltage और output voltage दोनों same रहेंगे क्योंकि दोनों parallel में लगे हुए तो जो output voltage होगा approximately वही यहाँ पर क्या होगा जीनर voltage होगा लगबग लगबग दोनों की value क्या होगी बराबर होगी यह जो circuit है यह किस के लिए बनाया गया है यह voltage stabilizer का circuit है यह circuit किसका है voltage stabilizer तो जीनर diode किसके तरह काम करता है voltage stabilizer की तरह काम करता है stabilizer का मतलब होता है जो voltage को stable रखे तो जीना डायोड work like as a voltage stabilizer जो voltage को stable रखे तो यह हमें एक circuit दिया गया है और circuit के अंदर किस चीज़ का क्या मतलब है मैंने आपको बता दिया अब सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको voltage की value निकाल ले है voltage की value मतलब E not की value निकाल ले है तो first step आपका क्या रहेगा किसी भी circuit के लिए find out find out value of E not E not का मतलब है उसको हम यहाँ पर कहेंगे तो जीनर voltage अगर E not से जादा हो गया तो तो circuit में जो जीनर डायोड है वो off state में रहेगा और अगर ये E0 जादा हो जाएगा किस से VZ से तो फिर ये काम करेगा यानि कि on state में आएगा तो सबसे पहले हमें E0 निकालना है E0 निकालने के लिए हमें क्या करना है में जीनर डायोड को circuit से हटा देना है पहली step क्या रहेगी to find out value of E0 और इसके लिए हम क्या करेंगे remove remove जीनर डायोड from the circuit remove जीनर डायोड from the circuit from the circuit circuit से हमने क्या करा जीनर डायोड को हटा दिया circuit से जीनर डायोड को हटाया तो हमारा जो equivalent circuit है वो कुछ इस तरह का बनेगा यह हो गया RL यहां से जीनर डायोट हटा दिया तो हटा दिया तो यहां पर I, Z की value कितनी हो गए यह 0 यहां से current flow हो रही है कितनी I और I और I, L अब A की हो जाएंगे क्योंकि total जो current है वो same हो गए है यहां पर resistance लगा हुआ है already और यह resistance है R यह resistance है R और यहां पर एक voltage आपने apply किया हुआ है यह है plus यह है minus और यह voltage जो है वो कौन सा है EI voltage है कौन सा voltage है EI तो अब इस circuit को solve करना है तो इस circuit को जो आप solve करोगे तो क्या लिखोगे minus से plus जा रहे हो तो क्या लिखोगे EI minus I, R I, R अब I और I, L same हो जाएंगे क्योंकि जो जीनर current है वो 0 हो गया तो I बराबर क्या हो जाएगा I, L हो जाएगा तो क्या लिखा जाएगा minus I, R, L equals to 0 तो यहां से आप I की value निकाल लेंगे और I की value कितनी आ जाएगी EI over R plus R L clear है यहां तक next step आपको क्या गरना है आपको E naught के value निकाल ली है और E naught कहा है कहा है यहां पर E naught यह जो E naught है इस E naught को हम V भी भो लेंगे और यह E naught किसके across voltage है load resistance के across voltage है load resistance के across voltage कितनी होगी I, R L find out E naught next step जो रहेगा मतलब इसका next point रहेगा find out the value of E naught तो E naught की जो value रहेगी उसको हम किसके बराबर लिखेंगे V के बराबर और वो रहेगा voltage across load resistance load resistance के across voltage हो जाएगा I, R L I, I की value आपने निकाल ली है V is equals to E naught इसकी value कितनी आजाएगी I I की value आपने कितने निकाली E I over R plus R L तो ये बनेगा R L E I over R plus R L ये step आपको हर जीनर डायोड के circuit में करना है ये step आपको हर जीनर डायोड के circuit में करना है इसको ध्यान रखना है clear है यहां तक now next point is ये जो V आया है इसको हम compare करेंगे V Z से now compare now compare V with V Z V with V Z if if V greater than equals to V Z तो जो जीनर है वो किस state में होगा on state में then जीनर is in is on state और यदि V less than equals to है V Z less than है V Z से यदि V less than है V Z से तो उस case में जो जीनर होगा वो आफ स्टेट में होगा जीनर is in off state वापस सुनो यदि V greater than equals to है V Z तो जीनर on state में होगा और यदि V less than V Z है तो जीनर off state में होगा ठीक है तो हम दोनों condition चेक करेंगे के पहली on state की और दूसरी off state की पहली condition on state और on state का मतलब है कि V ज्यादा है और बड़ा है किस से VZ से तो उस case में जीनर डायोड वर्क करेगा जीनर डायोड वर्क करेगा तो अब equivalent circuit उसका क्या बनेगा equivalent circuit बनेगा उसका यहाँ पर रेजिस्टेंस लग रहा है यहाँ पर जीनर डायोड लग रहा था तो जीनर डायोड लगेगा अब उसके अंदर से current का flow होगा current का flow होगा मतलब यहाँ पर आएगा plus यहाँ माइनस यहाँ प्लस यहाँ माइनस और यहाँ बन गी और यहाँ पर अप्लाइड वूल्टेज कितना है यहां करेंट जा रहा है यहां पर करेंट की वैल्यू है आई एल और यहां पर करेंट की वैल्यू है आई जेड यहां पर करेंट की वैल्यू कितनी है आई जेड है अब हमारा यह केस चल रहा है जिसमें वोल्टेज की वैल्यू जीनर वोल् output voltage है वो किस से ज़्यादा नहीं होगा जीनर voltage से ज़्यादा नहीं होगा तो अगर ये condition भी होती है कि V की value VZ से ज़्यादा आ जाती है तो जीनर इस तरह से काम करता है कि चाहे बाहर वाली value मतलब जो voltage आ रहा है let's suppose कि जीनर voltage है 4 volt और जो V है उसकी value हो गई 5 volt तो Z के बरावर हो जाएगी, अब यहां से देखो, किर्चॉफ voltage लो लगाओ, किर्चॉफ current लो लगाओ, current लो, ACL apply करोगे तो क्या बन रहा है, I is equals to IZ plus IL, IZ का मतलब है जीनर current और IL का मतलब है load current, तो यहां से जो जीनर current है, उसकी value आ गई, I minus IL, जीनर current की जो value है, वो क्या आ गई, I minus IL, यह जीनर current की value आ गई, load current की value कैसे निकालेंगे, load current IL, वो किसके बरावर होगा, वो बरावर होगा, E naught upon RL, E naught upon RL, क्योंकि E naught की value fix हो गई, और load resistance का उसमें भाग लग जाएगा, तो किसके value आ जाएगी, I L की value आ जाएगी, किसके value आ जाएगी, I L की clear है यहां तक, अब देखो, यहाँ पर जो voltage है, RL के cross, वही voltage जीनर के cross होगे, और यहाँ पर मैंने लिखा भी है, दोनों आपस में equal है, तो अगर मैं इसका equivalent circuit बनाओ, मतलब यह loop मैं लेना चाहूँ, यह loop, मैं यह वाला loop लेना चाहरा हूँ, जिसमें मैंने यह इस तरह से loop बनाया, इसका जो equivalent circuit बनेगा, वो कुछ ऐसे बनेगा, यहाँ plus, minus, plus, minus, यह हो गया EI, यह हो गया plus, यह minus, यह हो गया R, यहाँ current flow कर रहा है कितना I, यह plus, यह minus, तो यहाँ पर जो voltage हो गया, वो E0 voltage हो गया, कौन सा हो गया E0, देखो, क्या circuit में combination मत रहा है, यह बनेगा EI, यह minus से plus है, यहाँ आएगा minus IR, और यहाँ plus से minus जा रहा है तो E0, और यह किसके बराबर हो गया 0, तो I की जो value है, वो कितनी हो गई, EI minus E0 over R, I की value हो गई, EI minus E0 over R, और यदि आप से पुछा जाए कि, जीनर में कितनी power consumption हो गई है, तो power consumption in Giner diode, power consumption in Giner, तो Giner में जो power consumption होगा, PZ, वो किसके बराबर होगा, VZ और IZ, IZ की value किसके बराबर होगी, IZ की value I, Z equals to I minus IL, और यह value आप already निकाल चुक है, I की, IL की value आप कैसे निकालोगे, ऐसे निकालोगे, clear है यहाँ तक, तो यह तो बात होगी, कब की on state की, यह on state की बात होगी, अब मैं बात करूँगा off state की, off state, off state का मतलब क्या होगा, कि जो V है, वो less than होगया VZ से, V जब less than VZ से होगया, तो उस case में Giner काम ही नहीं करेगा, और Giner काम ही नहीं करेगा, तो जो circuit है, वो कुछ इस तरह से बनेगा, यहाँ पर होगया यह open, और यहाँ पर आगया यह resistance, तो यह आगया RL, यह आगया R, यहाँ पर होगया I, यहाँ पर IZ की value होगए 0, यहाँ पर होगया EI, यहाँ पर होगया minus, यह होगया plus, ठीक है, और यहाँ पर होगया IL, और यहाँ पर जो voltage है, वो कितना है E naught, तो अब इस case में I is equals to कितना होजाएगा, IL होजाएगा, क्योंकि Z तो 0 होगया, I is equals to क्या होजाएगा, IL होजाएगा, अगर I is equals to IL होगया, तो इस case में I, Z अपलेट कर दिया 0, अब यहाँ पर जो VR है, VR, यानि कि इसके across drop, voltage drop निकालना है, तो इसके across voltage drop कैसे निकलेगा, EI minus E naught, क्योंकि यह circuit में से हटी गया, और यह circuit में से जब हट गया, तो इस पूरे circuit को जब solve करोगे, तो क्या लिखा जाएगा, EI minus IR, एक है, और minus, यहाँ पर अगर आप load resistance को consider कर रहे हो, तो IRL equals to 0, तो यहाँ से I की value निकाल लोगे, जो कि कितनी आएगी, IEI upon R plus RL, जो कि आपने पहले भी निकाली थी, ठीक वही तो काम कर रहा हूँ, जो मैं पहले कर चुका हूँ already, और यदि, यह I की value आपने निकाल ली, और आप से का जाए, voltage drop निकालो, तो voltage drop VR के across, तो VR के across voltage drop कितना हो जाएगा, IR, तो I की value कितनी हो गई है, I की value हो गई, EI, और upon R plus RL, और यह कितना हो गया, यह R हो गया है, जिसको आप किसके बराबर लिखोगे, जिसको बराबर लिखोगे आप, EI minus E0, और E0 की जो value होगी, वो किसके बराबर होगी, VZ के, और उसकी value, नहीं, V के बराबर होगी, E0 की value किसके बराबर होगी, वो होगी, EI, RL, upon R plus RL, यहां दोनों में अंतर है, यहां पर लिखा है R, यहां पर लिखा है RL, अगर इसको इसके according solve करते हैं, तो यही बन जाएगा EI minus E0, clear है आदक? क्लिर है? चला, question मैं एक पूछ रहा हूँ, वो solve करेंगे, हम साथ में solve करेंगे, तो question हमें दिया हुआ है, कुछ ऐसा, एक circuit हमें बना के दिया है, circuit कुछ इस तरह से, यह होगया 10 किलो ओम, यह होगया IL, यह होगया I, यह resistance की value 5 किलो ओम, यहाँ पर जो voltage है, यह plus है, यह minus है, यहाँ पर जो voltage की value है, वो है 120 volt, यहाँ पर जो current है, वो है I, Z, और यहाँ पर जो gynor voltage है, वो 50 volt है, gynor जो voltage है, वो 50 voltage है, तो सबसे पहला जो question में बोला गया है, वो बोला गया है, find out the output voltage, question first, find out the output voltage, find out the output voltage, में क्या निकालना है, हमें output voltage निकालना है, output voltage निकालना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले, output voltage का मतला है, E0 की value निकालना है, E0 के लिए आप चाहो दे direct formula यूज कर लो, और चाहे तो वो जो सबसे पहला step मैंने बताया था, मैंने कहा था, हर जीनर डायोड के लिए solve करोगे, इसको, जिसमें आपको, जीनर को, क्या करना है, circuit में से remove करना है, तो पहला step, जो, यानि कि मैंने ये जो formula लिखवाया था आपको, V, EIRL, on R plus RL, ये वाला formula यूज करना है आपको, ये concept यूज करना है, ये वाला, ये वाला, remove जीनर डायोड from the circuit, ये निकालना है आपको, ये, तो यहाँ पर इसके लिए आपका ये formula बनता है, ये वाला, RL, EI upon R plus RL, तो यही formula मैंने यहाँ पर यूज कर लिया, EIRL upon R plus RL, तो RL की value यहाँ पर कितनी given है, RL की value यहाँ पर 10 kilo, R की जो value यहाँ पर given है, वो है 5 kilo, ठीक है, EI की value यहाँ यहाँ पर जो given है, वो है कितनी 120 volt, इस formula को अगर यूज करोगे, तो E0 की जो value आजाएगे, कितनी आएगी, 120, RL की value कितनी है 10, ये 10 हो गया, upon R, R की value 5 है, plus 10, तो ये कितना हो गया, 120 इंटू 10, और ये हो गया 15, तो ये 8 times cancel out हो गया, तो यहाँ पर आगया 80 volt, तो ये कितना आगया answer, 80 volt, clear है ये, अब second step हमारा क्या है, हमें compare करना है, जीनर on state में होगा, या off state में, तो to check state of जीनर, तो ये value निकली है V की, और VZ की value है 50 volt, तो V greater than है किस से VZ से, क्योंकि V की जो value है वो 80 है और VZ की value 50 है, that means कि जीनर कौन से state में होगा, on state में, जीनर is in on state, लाले, next question जो मैं इसमें पूछा गया है the question is voltage drop voltage drop across across series resistance voltage drop across series resistance यानि कि यह जो resistance दे रखा है 5 ohm का 5 kilo ohm का इसके across voltage drop निकाल दा है तो इसके across voltage drop का formula क्या आया था EI minus E0 इसके across voltage drop का formula EI minus E0 EI की value है 120 volt और E0 की value हमने निकाली 80 तो आंसपर कितना आ जाएगा 70 तो voltage drop across E जो आ जाएगा V VR VR की value कितनी हो जाएगी EI minus E0 EI की value हमारे पास है 120 E0 की value हमने निकाली 80 तो ये कितना आ जाएगा यहाँ से आ जाएगा नहीं ये 80 नहीं लेके हम VZ VZ लेंगे सॉरी तो एक मिट रुपना एक मिट एक मिट एक मिट अभी मत करना इसको देखो ये जो मैंने formula लिखा दा ये वाला ये formula किस state में है जब जीनर आफ इस्टेट में है मैं लिख देता हूँ यहाँ पर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर वेन जीनर इस इन आफ इस्टेट उस केस में VR किसके बराबर है EI माइनस E0 और E0 वही है जो आपने निकाला है actual value of E0 तो यह कौन सी है actual value of E0 actual value of E0 ले रहे हैं अभी आपर जीनर है ओन स्टेट में वेन जीनर is in ओन स्टेट जीनर इस इन ओन स्टेट तो उस केस में VR की value क्या लेनी है EI माइनस E0 और E0 किसके बराबर होगा VZ के बराबर क्यों कि जब जीनर ओन स्टेट में होता है तो V greater than equals to क्या हो जाता है V0 यानि कि voltage कितना ज़्यादा हो जो circuit है वो voltage किसका consider करेगा VZ का VZ की value E0 कि बराबर हो जाएगी VZ और VZ की value आपको कितनी दियुए है 50 तो इसके accordingly आंसवर जो आ जाएगा वो आ जाएगा 120 माइनस 50 तो यहाँ पर आ गया 70 आंसवर आ गया इस चीज को आपको खासा धियान रखना है कि जीनर ओन स्टेट में रहा है या अफिस स्टेट में रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर देख लिए आए कि यह कौन सी स्टेट में है ओन स्टेट में है तो इसका मतलब जो स्रीज रेजिस्टेंस है उसके across जो voltage drop है उसका answer हो जाएगा 70 वोल्ट अंसवर इसके दोनों आएंगे अगर इसके according निकालोगे तो कितना निकलेगा 120 माइनस यहाँ पर कितना है 80 तो यह कितना हो जाएगा 40 वोल्ट और यह 40 वोल्ट किस केस में होगा जब जीनर किस केस condition में होगा और जैसे यह on state में आएगा तो यहाँ पर जो आप्लाइड जो output voltage है वो जीनर के बराबर हो जाएगा तो resistance voltage कितना आजाएगा 70 वोल्ट क्लियर है केस में अब इसका जो second case है second case में मैं EI को कर रहा हूँ fixed तो EI मतलब जो input voltage है अप्लाइड वोल्टेज है उसको मैं fix कर रहा हूँ जीनर डायोड की बात कर रहा है जो load resistance है load resistance जिसको हम RL बोल रहे थे उस RL को मैं क्या करा रहा हूँ variable RL तो यह दूसरा case है पहला case तो हमने solve कर लिया था यह दूसरा case है तो सबसे पहले तो हमें बनाना पड़ेगा circuit diagram तो circuit diagram तो उसका fix ही है circuit diagram बना लेते है यह बन गया zेनर डायोड और यहां से यह हो गया variable resistor तो इस पे इस तरह का मैं निशान लगा दिया इसका मतलब है जो load resistance है भी vary कर रहा है तो यह है R और यह है RL यहां पर है जीनर डायोड जीनर डायोड की voltage है VZ यहां पर plus यहां पर minus यह current का flow कर रहा है current हो गई I यहां पर current हो जाएगी I L और यहां जो current आजाएगा वो हो जाएगा I Z ठीक है यहां जो current आजाएगा वो हो जाएगा I Z और यहां पर जो voltage डवल पोगा उसको हम कहेंगे E naught तो पहला step तो आपको क्या करना है जो मैंने आपको बताया था fix है सबसे पहले आपको V की value निकाल ले है so that आप यह compare कर पाओ कि jiner diode on state में या off state में तो step first क्या रहेगा step first रहेगा कि remove jiner from the circuit यह सब में same रहेगा remove jiner diode remove jiner diode from the circuit from the circuit इसको circuit से अटाना है और उसके बाद हमें value निकालने है कि इसकी V की and find out the value of V and find out find out the value of E value of E naught और E naught की जो value होगी वो किसके बराबर होगी वो बराबर होगी V naught के E naught की value वही है जो हमने कल अल्रेडी निकाली थी यानि कि सबसे पहले हम current निकालेंगे फिर load resistance के across हम क्या निकाल लेंगे load resistance के across हम voltage निकालेंगे तो RL EI और ये value कितनी आ जाएगी R प्लस RL R प्लस RL ठीक है तो ये हमारा first step रहेगा clear है यहां तक बोलिए यहां तक clear है ये कुछ भी नया नहीं कहा है मैंने कल वाली चीज़ वापस से लिख दिये फिर उसके बाद उसके बाद हम क्या करेंगे अब मैंने कहा है यहां पर EI की value fix रहेगी तो पहले तो आप check कर लोगे तो first check कि जीनर on state में या off state में first check whether whether जीनर is in on state और off state जीनर जो है वो on state में है और off state में सबसे पहले आप ये check करोगे कि जीनर on state में है या off state में IE अगर V की value greater than equals to VZ है तो जीनर किस में on state में on state का मतलब वो circuit में होगा और अगर V less than VZ है तो इसका मतलब जीनर किस state में off state में off state का मतलब है कि जहां जीनर डायोड लगा हुआ है वहां current की value हो जाएगी 0 सबसे पहला step आपको है कि ये check करना है अब दूसरा step दूसरा step आप क्या लगा होगे कि मैंने कहा है यहाँ पर EI fix है तो EI यानि कि जो input resistance है जो voltage है जो आप यहाँ पर apply कर रहे हो वो input voltage तो हमेशा fix रहने वाला है वो हमेशा fix रहने वाला है तो इसका मतलब vary कर रहा है RL load resistance तो load resistance अगर vary करेगा तो उसके साथ current भी vary करेगा कौन सा current लोड current ना तो if if RL is variable यदि RL variable है यदि RL variable है then then IL is also variable तो IL जो है वो भी क्या होगा variable होगा ठीक है यदि RL variable है तो IL भी variable होगा और किस तरह से vary करेंगे क्योंकि ohm का जो law है since ohm law जो है वो ये कहता है कि B is equals to IR तो that means कि जो I है वो reciprocal होगा किसके R के मेरे कहने का मतलब है कि यदि load resistance की value maximum है तो उस case में उस case में IL load current कितना होगा minimum और यदि load resistance की value minimum है तो उस case में जो load current है वो क्या होगा maximum ये बात clear है minimum की value निकालता हूँ तो I max की value क्या बनेगी वो हम निकालेंगे फिर हम यह निकालेंगे कि यदि RL maximum है तो उस case में I minimum क्या value होगा वो हमें निकालना है तो उसके लिए मैं यहां से इस circuit diagram को कर लेता हूँ copy इस circuit diagram मैंने कर लिया copy और इसको लेके चलते हैं हम next page के उपर तो पहला case में बना रहा हूँ जब load resistance minimum है case first case first कौन सा है RL minimum RL minimum and I L maximum RL minimum है और I L maximum है RL minimum की value कहां से निकालोगे उसके लिए आपको यह equation यूज़ करनी पड़ेगी V equals to RL EI minimum upon R plus RL तो मैंने यह equation ले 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 तो V equals to RL EI over ये कितना हो जाएगा R plus RL R plus RL हम RL की minimum value निकाल रहे हैं तो RL को हम यहां क्या लिख देंगे minimum क्योंकि जीनर on state में है तो since जीनर is in on state since जीनर is in on state यहां पर जीनर on state में है on state का मतलब है V greater than equals to VZ यानि कि V की जो maximum value हो सकती है जो कि allow होगी जो कि allowable है वो कितनी हो जाएगी VZ तो इस value को आप क्या लिख दोगे VZ लिख दोगे तो इसको लिख दिया आपने VZ तो RL की आप value निकाल रहे हैं minimum और यह हो जाएगा EI over R और प्लस RL minimum अब आप इसको कर दो cross multiply cross multiply कर होगी है तो यहां से बनेगा VZ R प्लस VZ RL minimum equals to RL minimum और EI आपको value जाए RL minimum की तो RL minimum को आपने एक साइट रखा minus कर दिया आपने EI में से VZ को और equals to क्या आया VZ R तो यहां से RL minimum की value कितनी हो गई यह हो गई VZ R over EI minus VZ अचाए एक चीज़ ध्यान रखना है आपको यह रटने नहीं है आप simple सा यह देखो कि circuit में काम कैसा हो रहा है बस आप तो इस चीज़ को ध्यान रखो कि circuit के accordingly जो equation है मैं कैसे बना रहा हूँ कई यह formula रटने बैठ जाओ रटने नहीं यह formula है RL minimum की value निकल गई तो RL minimum की value निकल गई तो इससे हम क्या निकाल सकते है IL max तो IL max यानि कि load current की maximum value load current कहां से pass हो रहा है load current pass हो रहा है जहां पर E naught है E naught किस के across है RL के across तो इसको लिखेंगे E naught और E naught upon RL minimum अब E naught की value किसके बराबर हो गई है V और V की value किसके बराबर है VZ तो IL max की value किसके equal हो जाएगी वो हो जाएगी VZ VZ upon RL minimum तो यह value हो गई किसकी IL maximum की clear है आदक पर current आ रहा है I यहां current जा रहा है IL और यहां से current पास हो रहा है IZ यहां पर लगाओगे आप किर्चॉफ current law यहां पर किर्चॉफ current law तो किर्चॉफ current law लगाओगे तो उसके according I equals to IL और plus IZ अब क्योंकि IL की जो value है वो maximum हो गई है तो I की value कितनी हो जाएगी IL की जो value है वो maximum हो गई है जादा current इसमें चला गया इसका मतलब इसको balance करने के लिए Z में कौन सा current जाएगा minimum इसको balance करने के लिए Z में अब कौन सा current जाएगा minimum जाएगा तो Z में कौन सा current चला गया minimum यानि की मेरे कहने का मतलब यह है कि जब load current maximum हो जाएगा तो उस case में जो जीनर current है वो minimum हो जाएगा I.E. जीनर current will be minimum जीनर current will be minimum तो यहाँ पर जीनर current क्या हो जाएगा minimum हो जाएगा clear है यातक बात अब यहाँ पर एक important note बना के लिख रहा हूँ note बना के क्या लिख रहा हूँ कि यदी जो load resistance है यहाँ पर अब मैंने एक fix value कर ली एक fix value कर ली है मैंने किसकी load resistance की तो यदी किसी भी case में load resistance की value minimum हो जाती है RL minimum से यदी load resistance की value किसी भी case में minimum हो जाती है load resistance हमने निकाला है minimum value उससे minimum हो जाती है then जो जीनर diode है वो off state में चला जाएगा then जीनर will be in off state जीनर will be in off state अगर किसी भी condition में कैसे भी करके अगर जो load resistance की value है वो किसी भी कारण से अगर minimum होई minimum से भी कम होई तो उस case में जीनर diode काम करना बंद कर देगा तो यह हो गया कौन सा case जब हमने RL को minimum लिया है और IL को क्या लिया है maximum वो automatically understood है कि RL minimum होगा तो IL क्या हो जाएगा maximum हो जाएगा अब मैं इसका दूसरा case बना रहा हूँ दूसरा case इसका कौन सा है जब IZ maximum होगा IL minimum होगा जब हम IL को minimum करेंगे तो R जो है वो maximum हो जाएगा तो next case बना रहा हूँ है case 2 case 2 when अब मैं किसको maximum कर रहा हूँ यहाँ पर कर रहा हूँ मैं maximum RL को RL maximum and IL minimum IL क्या हो जाएगा minimum तो यदि IL minimum हो गया है यानि कि load current अगर minimum हो गई तो automatically जो jiner current है वो क्या होगी maximum होगी क्योंकि जो net current है जो current पास और यह circuit से उसकी value क्या रहना है constant रहना है तो maximum current तो IZ jiner की जो current होगी उसकी value बनेगी I minus IL minimum तो यह जो jiner current आएगी यह कौन सी current आएगी maximum jiner current यह कौन सी current आएगी maximum jiner current ठीक है और जो load resistance की value आएगी वो maximum आएगी load resistance की value maximum कब बनेगी जब आपने value निकाल ली किसकी E0 upon इसमें divide कर दोगे किसका I किसका minimum का IL minimum से इसको divide कर दोगे तो RL क्या जाएगा maximum आ जाएगा अब जो IL है E0 है उसकी value क्या है VZ है VZ upon IL minimum IL minimum तो यहाँ से क्या निकल जाएगा आपके पास एक तो निकल के आ गया यहाँ से IZ maximum jiner current निकल गया और यहाँ पर जो load current है वो भी क्या हो गया maximum और load, sorry, jiner जो current है वो maximum हो गया load resistance यहाँ पर maximum हो गया और load current यहाँ पर क्या हो गया minimum हो गया, तो यह कौन सा case है जब हमने जो input voltage है उसको constant रखा है और load को हम क्या करा रहे है, vary करा रहे है अब यदि इस case को पलट दिया जाए मतलब कि यहाँ पर अभी तक मैंने बात की, कि EI fixed है और variable RL है, अब अगर मैं यह क्या दूँ कि जो load resistance है वो fixed है और जो voltage है वो vary कर रहे है, वो voltage जो है वो vary कर रहे है, तो उस case में आप क्या करोगे, वो हमें निकाल अब मैं case change कर रहा हूँ अब मैं बना रहा हूँ third case when when RL is fixed यानि कि load resistance आपने fix कर दिया and EI is variable EI is variable EI variable है, यानि कि EI की value minimum से maximum के बीच में change हो रहे है EI की दो value हो सकती either it is minimum और either it is maximum तो दो के बीच में घुमेगा तो सबसे पहला काम तो आपको करना क्या है जो undoubtedly, जो बिना कुछ सोचे समझे आपको करना ही करना है E0 की value निकालने, E0 is equals to VZ EI RL over R plus RL, ये तो आप हर case में निकालेंगे क्योंकि आपको चेक करना पड़ेगा कि जीनर working है या नहीं है तो पहले case हम बना रहे है कि EI minimum यदि जो voltage है वो minimum हो, तो minimum जो voltage होगा वो इसी के बराबर होगा यानि कि E0 के बराबर होगा और उसकी value क्या हो जाएगी? वो value हो जाएगी EI RL EIRL upon R plus RL एक मिट्र रो यह यह input voltage दे है, random input voltage तो यह तो मारे पास output voltage है तो E0 is equals to VZ और यहाँ पर लिखा है जो EI EIRL over R plus RL EI की value चीए हमें तो EI की value हमने क्या कर दी है? यहाँ पर minimum इस value को अगर मैं minimum करता हूँ तो यहाँ से इसको cross multiply करो तो cross multiply करोगे तो यह बनेगा VZ R plus RL over RL तो यह value आ गई है minimum input voltage की, पहला case minimum input voltage दूसरा case हम बनाएंगे जब हमारे पास E जो है यानि की input applied voltage है वो maximum हो जाए दूसरा case हम बनाएंगे EI max का EI max EI max का case बनाएंगे तो current जो है जो कितनी जाएगी IZ plus I net current की value कितनी रहेगी वो रहेगी IZ plus IL यह किसकी value होगी, net current की value होगी और क्योंकि input जो voltage है वो हम maximum कर रहे है since since IL equals to किसके बराबर होगा E0 upon RL यह किसके बराबर होगा E0 upon RL और RL की value है fix RL की value fix है और RL की value fix है इसका मतलब जो load current है वो भी क्या हो जाएगा fix हो जाएगा ना तो यह कौन सी value होगी fix value होगी एक fix value होगी होगी यहाँ पर ना तो I will be maximum तो अकर EL maximum है तो I भी क्या होगा maximum और यह maximum कब होगा जब jiner current क्या होगी maximum so for I max for E I max E I max I will be maximum I का मतलब है total current I will be maximum I will be maximum when I I Z is maximum बही मैंने I Z को यह maximum क्या है क्योंकि यह value fix होगी यह value fix क्यों होगी क्यों कि load resistance fix होगया और load resistance fix होगया इसलिए ILB क्या होगया fix होगया तो I जो अब variable रह गया वो depend कर रहे है जीनर current पर तो अगर I maximum होगा तो जीनर करेंट भी क्या होगा maximum होगा तो I max की value किसके equal हो जाएगी I max की value equal हो जाएगी I zm I zm का मतलब है I gener maximum और प्लस I L I L की value किसके बराबर है I L की value बराबर है E naught upon R L और इसी तरह से E I की जो value है वो किसके बराबर हो जाएगी I R plus E naught E I की जो value है वो किसके बराबर हो जाएगी I R plus E naught और E naught जो है वो किसके बराबर है VZ के बराबर तो इसको हम क्या लिख देंगे E I max की जो value है वो किसके equal हो गई I R और ये I जो है वो maximum होगा इसको आप लिखोगे I max R plus VZ ये हो गया maximum input voltage input output maximum और ये कौन सा हो गया ये minimum हो गया तो ये दो अलग-अलग case बन गया तो अब आपको जो questions दिया जाएंगे वो कोई सा इन में से एक case मिलेगा आपको पहचानना पड़ेगा कौन सा case दिया हुआ है उसके question करते हैं वे इसके तो question आपको दिया गया है next page पर करते हैं the question is एक circuit diagram हमें दिया गया है और उस circuit diagram में variable कौन है? voltage variable है load resistance को कर दिया fix और यह 5 ओम का resistance है यहाँ पर जीनर डायोड लगा हुआ है यह हो गया 10 किलो ओम यह हो गया 5 किलो ओम यह हो गया वेरी एक और इसकी voltage वेरी कर रहे है 80 वोल्ट to 120 वोल्ट 120 वोल्ट यहाँ current आ रहा है IZ यहाँ current जा रहा है IL यहाँ current है I और यह हो गया 50 वोल्ट का ठीक है? यह हो गया 50 वोल्ट का मैं पूछा है कि find the maximum and minimum value of जीनर डायोड current find the find the maximum and minimum value maximum and minimum value of जीनर डायोड current minimum value of जीनर डायोड current जीनर डायोड करेंट की हमें maximum और minimum वेल्योड बताने है देखो यह कौन सा case हो गया? साफ साफ यहां से दिख रहा है कि यह कौन सा case है? जिसमें load resistance fix है और जो input voltage है वो vary कर रहा है तो यहाँ पर यह कौन सा case बन रहा है? यह case बन रहा है कौन सा EI is variable EI is variable and RL is fixed ठीक है? RL is fixed तो सबस्क्राइल है तो आपको क्या करना पड़ेगा? आपको VZ की value जो E0 की value है वो निकालने पड़ेगी E0 की value किसके equal आती है? वो आती है EI और RL EI RL RL upon R plus RL और यह value को आप क्या लिखते हो? V लिखते हो यह value को आप क्या लिखते हो? V लिखते हो तो यही से हमने EI का formula बनाया था तो EI का formula हमारा जो बना था वो क्या बना था? वो बना था VZ यही जो formula बना था हमारा वो क्या बना था? VZ R plus RL upon RL यहां तर clear है आना बुलो वही हो गया अब पहले तो यहां चेक कर लोगी जीनर और on state में या off state में तो जीनर जो voltage है वो given है 50V की और जो input voltage है उसकी range दे रखिये input voltage की रहे ने 80V से और 120V which is greater than which is greater than 50V है ना तो greater than 50V है तो इसका मतलब जीनर on state में एक बात तो clear हो गई कि जीनर के इस state में है on state के अंदर है मैं निकालना है maximum और minimum value of जीनर diode current तो जीनर diode current की maximum minimum value निकालनी है तो वो कैसे निकल सकती है देखो हमारे पास है i i की value किसके बरावर होती है iL plus i iZ तो when when eI की जो value है मैं minimum लूँँगा eI की value मैं क्या लूँँगा minimum लूँगा तो उस case में जो total i है उसकी value भी क्या हो जाएगी minimum since iL is fixed क्योंकि iL fixed है तो उस case में iZ भी क्या होगा minimum होगा iZ भी क्या होगा minimum होगा और जब eI maximum होगा था उस case में iB क्या होगा था maximum होगा था और I, Z भी क्या हो गया था, maximum हो गया था, तो हमें अब E, I की minimum और maximum value के accordingly काम करना है, तो minimum और maximum value के accordingly काम करेंगे, जिससे हमें I minimum और maximum value मिल जाएगी, Giner की, तो जब Giner की हम minimum value निकाल रहे होंगे, तो उस case में E, I को हमें minimum करना पड़ेगा, और जब जीनर की हम maximum value निकाल रहे होंगे तो उस case में हमें जो जीनर current है उसको जो बैटरी है उसको क्या करना पड़ेगा maximum की तरफ करना पड़ेगा अब यहाँ पर दो range है एक range है यह 82, 120 82, 120 अगर मैं इसको 80 volt लेता हूं ना अगर मैं इसको 80 volt लेता हूं तो when EI की जो value है मैंने 80 volt ले ले EI की value अगर मैं 80 volt लेता हूं तो इसके across जो voltage है इसके across 5 ohm का जो load है उसके across voltage voltage across voltage across 5 ohm 5 ohm के across voltage कितना हैगा 80 और यह 50 किसका जीनर का 80-50 80 यहां से और 50 यहां से यह माइनस दोनों opposite polarity होंगी न 80-50 यह कितना हो गया 30 तो load current जो total current है वो कितना आएगा 5 V upon R होता है कितना आएगा 30 upon R R की value कितनी है 5 तो यह आजाएगा 6 milliampire यह कितना आएगा 6 milliampire क्योंकि मैंने EI की value को minimum लिया है तो simple सी बात है I की value भी क्या हो गई minimum हो गई I की value minimum हो गई तो IZ भी क्या निकलेगा minimum निकलेगा और minimum कितने के निकलेगा 6 minus IL तो IL तुमें निकलना पड़ेगा तो IL की value कैसे निकलोगी हो यह यहां निकलो IL किसके बराबर होगा E0 upon RL और E0 की value किसके बराबर होगी VZ upon RL तो VZ कितना है 50 तो VZ है 50 50 और RL की value कितनी है 10 तो इसकी value तो रहेगी 5 milliampire यह किसकी value रहेगी 6 minus 5 is equals to 1 milliampire इसकी value कितनी होगी 6 minus 5 is equals to 1 milliampire इसी तरह से अगर मैं को maximum निकालना है तो for maximum next page पर कर लेता है for maximum maximum के लिए आपको EI की maximum value लेनी पड़ेगी EI की value ले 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 आपने 120 volt 120 है ना हो 120 तो इसके लिए आप I max की value निकाल लो तो I max की value कितनी हो जाएगी है 120 minus 50 आपने 80 minus 50 क्या था अब आप करोगे 120 minus 50 और जो resistance है load resistance sorry resistance उसकी value है 5 तो यह 5 तो यह हो गया कितना 70 upon 5 तो यह हो गया 14.75 14 milliampire और load resistance जो है load current है उसकी value fix है I L की value 5 milliampire हमने अब यह निकाली थी तो I Z की maximum value जो आजाएगी वो कितनी आजाएगी 14 minus 5 तो यह आजाएगा 9 milliampire यहाँ से 2 value मिल गई एक तो आपको मिल गई maximum value maximum value हो गई 9 milliampire और एक value आपको मिल गई minimum value और minimum value जो हो गई वो हो गई 1 milliampire clear है यहाँ तक input voltage की range बताने हैं input voltage की range बताने है voltage range voltage range निकालने है इसका मतलब EI variable है और जो load resistance है उसकी value fix कर दी question वही है same EI variable है और load resistance fix है अब यहाँ पर input voltage जो है वो आपको given नहीं है तो आपको range निकालने के लिए बोल जा रहा है तो approach वही रहेगी जो हमारी पिछले question में थी बस अब यहाँ पर उल्टा करना है उल्टा चलाना है question और इसके अलावा सारी value दी हुई है जीनर current जीनर voltage हमें दिया हुआ है 30 जीनर voltage की value दिये गया जीनर current shown figure maintain यहाँ E0 की value आपको दे रखे 30 volt 30 volt E0 की value दे रखे 30 volt और resistance दिया हुआ है 200 ohm जीनर current की rating है 25 mili ampere IZ जो given है वो है 25 mili ampere ऐसा question दिया हुआ तो आपको दो value निकालने एक minimum value और एक निकालने maximum value एक बार तो निकालना है EI minimum और एक बार निकालना है EZ maximum है ना EI minimum का क्या fund था आपके बास EI minimum के लिए आपने formula लगाया था EI minimum के लिए आपने formula यूज किया था मैंने बताया भी था अभी थोड़ी देर पहले हमने निकाला था उसको वो था R plus R L VZ VZ upon R L ठीक है यही formula था देखो VZ R plus R L upon R L तो R की value कितनी है 200 R L की value कितनी है R L की value 2000 और upon R L R L की value कितनी है 2000 और VZ कितना हो जाएगा 30 V हो जाएगा दोनों को same match कराना है तो 30 V VZ की value तो यहाँ से जब इसको solve करोगे तो कितना बने गए यह बने गा 2200 over 2000 into 30 तो 3 यह दो 3 तो 33 V तो E minimum की value कितनी आ गए 33 V आ रहे है गया E minimum की value कितनी आ रहे है 33 V अच्छा यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रठना यह condition जब हम बना रहे है तो यह कब बना रहे है when jiner is removed jiner is removed jiner is removed मतलब IZ की value हम क्या करते है 0 करते है तो minimum voltage कब बनता है minimum input voltage कब बनता है जब jiner current को हम क्या कर देते है 0 कर देते है jiner current को क्या कर देते है 0 और maximum जो voltage है वो कैसे निकाला था हमने I max की value I max R plus Vz तो E max की value किसके बरावर है E max I max R plus Vz Vz तो है तुमारे पास कितना है Vz? 30 है अब R की value भी तुमारे पास है 200 तुम्हें किसकी value निकाल लिए है I की value निकालने है किसकी value निकालने है I की value निकालने है तो I की value कैसे निकालोगे ये jiner current दिया हुआ है तुम्हे तो I की जो value हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी 25 IZ प्लस IL I की value हो जाएगी IZ प्लस IL IZ तुम्हें दिया हुआ है 25 milliampere I L की value कैसे निकालोगे I L की value को 30 over 2000 30 over 2000 यहां लिख देता हूँ मैं I L जो है वो कितना हो जाएगा 30 over 2000 तो यह हो जाएगा 15 15 milliampire यह हो जाएगा 15 milliampire तो यहां से I की value कितनी आ जाएगी 40 milliampire 40 milliampire तो यहां से अब value रख दो 40 into R 200 plus VZ कितना दे रख थर्टी यह हो जाएगा 4 दुनी 8 और milliampire में आएगा यह बन जाएगा 8 तो 30 plus 8 तो आंस परा जाएगा 38 volt तो maximum voltage कितनी हो जाएगा 38 volt वही है milliampire में यह current यह current milliampire में तो यह total बनेगा 8000 और क्योंकि milli में है तो 10 power minus 3 से 1000 कट हो जाएगा तो 8 रह जाएगा तो इसलिए आंसर हो जाएगा 38 volt clear है what value of series resistance is required what value of series resistance what value of series resistance is required is required is required when 3 10 watt when 3 10 watt 10 volt 10 watt 10 volt 1000 milliampire 1000 milliampire GINA-Diode GINA-Diode GINA-Diodes are connected in series is to obtain a 30 volt regulated output from a 45 volt DC power source, from a 45 volt DC power source, diagram हमें कुछ इस तरह से बना के दिया है, E0 is equal to 30 volt, R, यहाँ पर दिया है EI, और EI की value है 45 volt, यह है plus, यह है minus, और यहाँ पर दिया हुआ है जीनर, यह जीनर स्रीज में लगे हुएं तीन, एक, दो, और एक तीसरा हो रहे हैं, तीन जीनर स्रीज में लगे हुएं, परेंट का फ्लोरा है ऐसे, यह circuit diagram है, तो question में हम बोला गया है कि, what value of series resistance is required, इसकी value निकाल ली है, when 3, 10 watt, 10 volt, 10 milliampier जीनर डायोड की जो current है, वो है, 10, 100, 1000 milliampier, 1000 milliampier का मतलब हो गया 1 ampier, इसका मतलब हो गया 1 ampier, जो जीनर voltage जो दे रखा है, वो दे रखा है में 10 volt, और जो power rating है, power rating हमें दी हुई है, 10 watt, यानि कि जीनर के अंदर जो current है, वो कितने के power consumption है, वो 10 watt का है, यह हमें given है, series में connected है, 30 volt की regulated output from 45 DC power voltage, तो output voltage कितने का है, 30 volt का है, तो E0 की जो value है, 10 plus 10 plus 10, तो resistance किसके बराबर होगा, resistance के across voltage निकालना है, तो voltage across resistance, voltage across यह तो बहुत simple सा question है, voltage across resistance, तो resistance के across जो voltage होगा, वो किसके बराबर होगा, input voltage minus output voltage, input voltage कितने का है, 45 volt का, तो 45 में से minus कर दिया, 30, output voltage 30 का है, कितना answer आगया है, यह 15 volt आगया, तो यह 15 volt answer आगया, अब इसमें divide कर दे हम किसका, current का, तो हमें क्या मिल जाएगा, resistance, current हमें कितनी दे रखी है, current हमें दी हुई है, यहाँ पर, यह current जा रही है न, तो यह current कितनी होगई, एक ampere की, तो एक ampere का मतलब होगया, एक ampere ही होगई, तो resistance कितना होगया, voltage upon current, यानि कि EI minus E0 upon I, तो I की value, यह तो होगया, 15 volt राइ की value आपने लिखी हुई है, कितनी 1 ampere, तो answer कितना आगया, 15 ohm, इसका answer कितना आगया, 15 ohm, clear, forward bias, when geno diode, is in forward bias, जब geno diode forward bias में होता है, then the geno diode, then it can be replaced by, then it can be replaced by, replaced by a DC voltage source, replaced by a DC voltage source, DC voltage source of the value, of the value of cut voltage, cutoff voltage of semiconductor, cutoff voltage of given semiconductor, इस बात का क्या मतलब है, इस बात का मतलब यह है, जैसे कि, जो हम बात करते हैं, silicon के लिए उसकी cutoff voltage होती है, 0.7, germanium के लिए होती है, 0.3, तो अगर वो forward bias में है, तो हम cutoff voltage में उसको convert कर देते हैं, जो कि उसकी value होती है, ठीक, फिर, doping, concentration, जो दूसरा आता है, दूसरा क्या है, जो width of depletion layer है, width of depletion layer, width of depletion layer, इसको हम represent करने W से, W inversely proportional होती है, 1 upon doping concentration, 1 upon doping concentration और इसका under root, यानि कि आप अगर doping concentration बढ़ाओगे, तो जो depletion layer की width है, वो कम होगी, और doping concentration को कम करोगी, तो depletion layer की width है, जो वो बढ़ेगी, similarly जो electric field है, electric field, electric field, electric field को मैं लिख रहाँ, E से, ये proportional होता है, inversely doping, जो width है, width यानि कि depletion layer की width, depletion layer की width ज़्यादा होगी, तो electric field कम लगेगा, और depletion layer की width कम होगी, तो electric field ज़्यादा लगेगा, electric field क्या होगा, ज़्यादा होगा, पर और पोगेगा, ज़्यादा होगी, ज़्यादा होगेगा। ये ज़्यादा होगे पूगे डीणा, झार प Cur.. rupturing of covalent bonds, rupturing of covalent bonds, covalent bonds, tiering and rupturing of covalent bonds in depletion layer, in the depletion layer. fifth point है, general breakdown occur due to large electric field, general electric field large होगा तो width बहुत कम हो जाएगी, width बहुत कम हो जाएगी, तो circuit क्या हो जाएगा, जल जाएगा, तो general breakdown, breakdown occur due to large electric field, सीधा सा कारण है, e proportional है, 1 upon w, e की value जितनी जादा होगी, depletion layer की width उतनी कम होगी, तो आराम से breakdown हो जाएगा, उसका, general breakdown occurs, general breakdown occurs, general breakdown occurs, when voltage are below, when voltage are below 6 volt, voltage are below 6 volt, जब voltage 6 volt के नीचे चला जाएगा, reverse voltage 6 volt के नीचे चला जाएगा, तो general breakdown हो जाएगा, the temperature coefficient of general breakdown is negative, the temperature coefficient, temperature coefficient of general breakdown is negative, breakdown is negative, इसका temperature coefficient क्या होगा, negative होगा, जीनर breakdown का, जीनर breakdown voltage decrease with temperature, जीनर जीनर ब्रेक्द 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 ब्र टेंपरेचर कॉफिशेंट, NTC, NTC का मतलब है नेगेटिव टेंपरेचर कॉफिशेंट जीनर के केस में नॉर्मली जो विट्थ होती है जो जंक्शन विट्थ होती है जीनर डायोड के केस में वो हंठ्ट आर्म्स्ट्रॉंग तक की होती है तो दॉ डविट्थ आफ ळजंक्शन विड्थ जो रहे abused अंड्रेड़् आर्म्स्ट्रॉंग की होती है so that very strong field, so that very strong electric field, very strong electric field of 10 power 7, 10 power 7 volt per meter is developed, is developed near the, near the junction.